Study IQ IS, अब तयारी हुई, अफोर्डिबल आर्थिक तोर पे plan करना अपने आपको बहुत जरूरी है, जैसे कि planning life में बहुत जरूरी है, तो वो सारी चीजे आप उस तरीके से achieve कर पाओगे या targets तब achieve कर पाओगे जब आप उसे plan करके आगे बढ़ोगे, तो इसी चीजे को continue करते हैं और आज के lecture में हम second part of economic planning पर आते हैं उससे पहले मैं आपको ये बता दू कि आपको ये जो PDFs हैं, ये सारी PDFs उपलब्ध होंगी मेरे टेलेकाम हंडल पर, आयूश संगीज IIS Academy, इस पर जरूर मेरे साथ जुड़े, और इसी के साथ साथ आप इंस्टा और Twitter पर भी मुझे follow कर सकते हैं, follow me और इंस्टा और Twitter for very good value content that would help you through and through, जो आपको help करेगा preparation में, बहुत interesting content हम इस पे डालते हैं, तो यदि आप IIS की तयारी कर रहे हैं, और आप courses को subscribe करना चाहते हैं, तो जरूर subscribe करें, ये सारे courses Study IQ IIS की website पर live होते हैं, जिसका link आपको description में और comment section में दिख जाएगा, इन courses को हमने well structure करके, सारी पूरा syllabus coverage जो है, वो किया है, जब मैं syllabus coverage कहता हूँ, syllabus coverage का मतलब ये है, कि हम general studies का prelims और mains का complete syllabus कवर करते हैं, और हमारे batches जो है periodic basis पे आते रहते हैं, आपको दिख जाएगा, so at any given point of time, आपको कभी भी ये नहीं लगेगा, कि तैयारी में आप कुछ चूट रहा है, या आप पीछे ले गए, तो जरूर इसकी तैयारी करें, यदि आप तैयारी करने के बारे में सोच रहे हैं, या किसी को recommend करना चाहते हैं, तो study IQ IAS के courses उपलब्ध होंगे, और अगर आप मेरा code यूज करोगे, जो की है सांगी life, आपको यही courses एक discounted price पर मिलेंगे, तो आईए चर्चा करते है, planning की, यह दो तरीके की planning है, जहां पर आप types of planning के नाम देख रहे हैं board पे, इनको कहा जाता है imperative planning और indicative planning, और indicative planning, अब हम जो पहले type का plan है, imperative planning, उस पर चर्चा करेंगे, So, I will make you understand what imperative planning means, and how is it applicable, how is it relevant in today's day and age, आज की तारीक में वो कैसे relevant है, आईए चर्चा करते है, imperative planning पे, तो जब मैं यह खहता हूँ कि imperative planning, अबसे पहले imperative word हमें समझना परेगा, कि imperative का मतलब क्या होता है, imperative का dictionary meaning होता है, कोई चीज़ जरूरी हो, necessary हो, या कोई चीज़ urgent हो, ये इसका dictionary भी रही है, कि अगर आप सर्च करोगे तो dictionary में यह मतलब लिखलेगा, उसके सिवा इसका एक मतलब और है, और उसे कहा जाता है command, command, target, आप किसी को order दे रहे हैं, तो imperative planning को जब हम यहाँ समझते हैं, तो हम इस context में समझते हैं, command planning, कि command करके, डाट के, चुप करा के, order दे कर आप काम करा रहे हैं, तो command planning और target planning यह imperative planning के मतलब होते हैं, तो imperative planning जो है, वो follow करी गई दो किसम की अर्पिवस्थाओं में, पहले जो देश थे, वो थे socialist देश, the socialist countries, तो socialism में क्या होता है, कि जो resources है, वो resources पूरी community में बाटे जाते हैं, उनकी ownership जो है, वो पूरी community में करी जाती है, या पूरी community में बाटी जाती है, उसका फायदा सब को equally मिलता है, वो एक socialist model है, और ये socialist model प्रपोस किया गया था, काल मार्क्स द्वारा, जिसमें हमने बहुत डीटेल में चर्चर्चा करी थी, चाप्टर वान और चाप्टर टू में, आप हमारी इसी सीरीज में देख सकते हैं, और जो दूसरा model है, command economy का, वो है, communist model, communist model यानि everything is owned by a community, सब कुछ जो है, वो community द्वारा owned है, community decide करेंगी कि आप को क्या मिलना चाहिए, क्या नहीं मिलना चाहिए, nothing is privately owned, उसको कहा जाता है, communist model जिससे, जो communist party है, उसका mindset आता है, तो communist party of China, comes closest to the community model, तो या यह communism model, तो communist model या communism model या community, इससे closest जो है, वो CPC communist party of China आता है, हाला कि CPC भी पूरी तरीके से communist party के ideals को follow नहीं करता, point यह है, कि यह दोनो economies, जो है, इनको आप एक command economy बोलोगे, क्योंकि सारी चीज़े, command पे चलती है, सारी चीज़े जो है, order पे चलती है, target based चलती है, यहाँ पर market participation zero है, market participation इधर नहीं होता, या नहीं किया जाता, तो indicative planning के, अगर imperative planning के, I'm sorry, imperative planning के, अगर हम features को categorize करें, तो सबसे पहला feature यह है, कि numerical basis पे, यह चीज़ जो है, इसका target लिया जाता है, यानि आपको school खोलना है, आपको hospitals बनाने है, आपको यह चीज़े करनी है, तो इन सब चीज़ों के लिए, आपको target रखना पढ़ता है, जो की quantifiable हो, जैसे कि मान लीजे हमें 500 school खोलने है, या 5 करोड भारत सरकार को toilets बनाने थे, तो वो सारी के सारी चीज़ें आती है, as a part of numerical target, अब point यह है, कि imperative planning में, जो numerical target है, उसको achieve करने के लिए, आपके जो resources है, वो सारे state owned होते हैं, मतलब there is no private participation, किसी भी तरीके का private participation नहीं होता, यह जो schools है, यह hospital है, यह toilets है, यह privately owned नहीं होते, they are not owned privately, इस बात का ख्याल रखें, इस बात को ध्यान रखें, एक बहुत भी important future है, वो यह है, कि market participation is zero market का कोई रोल नहीं है यानि कि demand and supply का कोई रोल नहीं है जब ये बात कही जाती है कि demand and supply का कोई रोल नहीं है इसका मतलब ये है कि everything is regulated by the state सब कुछ state द्वारा regulated है तो ये जो features है ये सारे के सारे features imperative planning के features है जो यहाँ पर आते हैं जिसके basis पे command economies, socialist economies या communist economies चलती है तो यहाँ पर जो countries का example आपके मन में आएगा वो बिलकुल सही है चाहे erstwhile USSR हो या आज का Russia हो उसके बाद China हो और ऐसे कई देश अभी examples के रूपे में आपको बताऊंगा वो इस चीज़ पे या इस function पे function करते है तो देखें क्या कहती है imperative planning की definition that is followed by state economies की state या countries that is socialist or communist economies is known as the imperative planning process such planning is also called as directive or target planning highly important इसको directive planning या target planning या एक word या keyword जो मैंने आपको अभी बताया था उसे बोलते है command planning command economies है command planning वो बिलकुल सटीक word है in economies के लिए in countries के लिए तो socialist system में all economic decisions were centralized in the hands of the state with collective ownership of resources collective ownership की सब के पास है मान लीजे मेरे पास दो गाये है उन दो गाये मैंसे एक गाये जो है मैं अपने नेवर को दे दूँ क्योंकि उसके पास नहीं है तो दोनों उसका दूद नकालके पिएंगे अपना अपना खुश रहेंगे ये है collective ownership of resources socialism communism में क्या होता है कि दो गाये है दो गाये जो है state आप से ले लेगी या colony आप से ले लेगी अब उन दो गाये का जो दूद निकलेगा वो पूरी colony पिएगी उसको बोलते communist party communist system तो China of the past all resources were to be owned and utilized by the state वो colony ओन करेगी वो सरकार ओन करेगी including labor तस communist China was the purest example of such planning it comes closest आज की rate में pure communism कोई भी follow नहीं करता है क्योंकि अपने असाब से आप economies drive करते हो हम democratic भी है साथ में हमार command economy भी है press की freedom नहीं है private sector जो है सिर्फ country का participate करता है so in the case of the Soviet Union a little bit of market did exist यहां वे थोड़ा भूत market exist करता था लेकिन इसके feature के अनुसार imperative planning में market structure exist नहीं करता so numerical targets of growth and development are set by the plan so numerical targets है वो growth द्वारा और development का stage जो है वो plan द्वारा set है it is set so 2000 primary schools to new express ways नहीं medical facilities, highways will be produced, built in the coming 2-3 years यह quantifiable numerical targets है इनको ध्यान रखेगा these are quantifiable numerical targets इसके साथ साथ जो दूसरी चीज है वो यह है कि state controls the ownership rights over the resources it is very much possible to realize the above cited planned targets जो यह planned targets है यह इस चीज़ पर चलेंगे कि state सब कुछ control करेगा यह imperative planning का feature है everything is owned by the state which is why market system does not exist कि आप demand supply पे prices regulate कर रहे है यह चीज़ एक्सिस्स नहीं कर दी इसमे no price mechanism without all economic decisions to be taken in the centralized way by the state or the government यह चीज़ चली आ रही है और उसके साथ क्योंकि आप समझी गए है तो private participation नहीं है only the state plays the economic role सिर्फ और सिर्फ स्टेट जो है वो economic role play करता है इस वज़े से जैसा मैंने आपको बताया इनको आप command economy कहोगे follow this kind of planning तो command economies में USSR, China, Hungary, Austria यह सारे देश थे these countries used to be command economies तो command economy के चलते या command economy को मद्दे नज़र रखते हुए imperative planning का concept proposed किया गया था this was proposed इसी को देखते हुए एक Polish economist है Polish यानी Poland के economist है तो Poland के जो economist है उन्होंने क्या बोला Oscar Lange इन्होंने एक term introduce करा जिसको बोलते है market socialism क्योंकि देखे आप जैसे जैसे बढ़ते जाते हो मतलब 1750 से 1950 से 1950 से में आए 200 साल हो गए अब 200 साल के बाद post 200 years आपने ये सोचा कि हम एक ही टाइप चीज़ पर पकड़के नहीं रह सकते कि हम पूरी तरीके से command है command ही चलेंगे नहीं नहीं रह सकते फेल हो जाओगे वो structure पूरा breakdown हो जाएगा वो collapse हो जाएगा पूरा economic structure जो कि हुआ जब great depression हुआ 1927-28 में तो 1929 ओनवर्द सारे पूरी दुनिया ने ये बोलना शुरू करा सबने अपनी गड़त लगाई सबने अपना घ्यान लगाया सबने अपना दिमाग लगाया तो ये बोला कि चाहे वो capitalist system हो जो कि America follow करता था वहाँ से आया था American Revolution के बाद या 1850 के बाद Marxist system हो जो कि socialist system था बाद में evolve होके वो communist system आया तो 1750 से लेके 1929 तक दुनिया ने capitalist countries भी देखनी socialist countries भी देखनी communist countries भी देखनी सारे models fail हो गए मतलब great depression में कोई नहीं बचा आपने socialism क्यों आया था इसलिए आया था ना capitalism को beat करने के लिए कि ये economic system बहुत अच्छा है कि सब का सब कुछ होना चाहिए labor class का सब कुछ होना चाहिए ठीक है दे दो फिर भी collapse हो गया आदे से जादा दुनिया जो है वो कहा चली गई वो गर्त में चली गई इसका मतब ना तो socialist system कामयाब है और ना ही communist और capitalist system पूरी तरीके से कामयाब है इस वज़े से जो बुद्धा का दिखाया हुआ रास्ता है जिसको बोलते है मध्यमार मध्यमार की सच्चाई है ध्यान रखेगा balanced approach एक middle approach neither of the two extremes work ना तो right wing पूरी तरीके से काम करेगा ना left wing काम करेगा ना तो पूरी तरीके से communism काम करेगा ना ही पूरी तरीके से जो है capitalism काम करेगा इस वज़े से जो term आप देख रहे है ये term जो है mixture of two extremes है oxymoronic बोलते है इसे oxymoronic term इसे क्या कहा जाता है market socialism तो socialistic principles socialism की socialistic aspects भी आ गए और market जो की private sector participation पर चलता है वो भी आ गया ऐसा propose किया गया था इन Polish economist द्वारा जिनका नाम है Oscar Lange तो उन्होंने क्या बोला what did he state about market socialism that an economic system in which the means of production are neither old nor plant बत्तब जो machinery है जो अलग-अलग चीज़े है they are instead mediated by the market market drive करता है उसे और यही होता है mixed economies में यही होता है कि market drive करता है अगर आज की rate में market में हवा चल पड़ी है start-ups की तो start-ups की हवा चल पड़ी है तो वो market determine कर रहा है या आके मोदी जी ने थोड़ी बताए कि तुम start-up करो या यह कोई दुनिया की रीद थोड़ी है यह तो market चला जा रहा है अब वो ही market चला covid में market यह चला कि कुछ sectors perform कर रहे है start-ups में कुछ नहीं कर रहे है fintech sectors खुब perform कर रहे है लेकिन उसी तरफ दूसरी तरफ अगर आप देखे कुछ sectors है collapse कर गए जैसे की education sector जो है online अगर बात करी जाए अगर आप पूरा देखेंगे तो education sector शायद उतना अच्छा function नहीं कर पाया second year, third year of covid so mediated by the market क्योंकि market determine कर रहा है उसे और कोई नहीं determine कर रहा है the state or the workers own the means of production तो state जो है वो means of production ओन करेगा in this system therefore it involves the public, cooperative or the entire society तो public चीज़े जो है जैसे की सडके हो गई, highways हो गई, parks हो गई tourist sites हो गई, यह सब state own करती है यह public के लिए state own इनको public goods कहा जाता है तो markets model और structure यह क्या determine करता है how profit should be distributed यह market determine करता है और जब तक आप market के हाथ में freedom नहीं दोगे तब तक आपको किसी तरीके से कोई profit नहीं होने वाला यह बात अपने दिमाग में बिठा ले क्योंकि profit के लिए काम करता है private sector और private sector को जब तक छूट नहीं दो के तब तक private sector काम नहीं करेगा पूरी दुनिया में आज भी आप examples देख ले में business करेगा कोई क्यों जाके African countries Congo, DRC, Nigeria, Zambia इन सब में कोई क्यों business करेगा आप जब क्योंकि वहाँ freedom नहीं है communist economies है, state controlled नहीं कि सब कुछ हमीं control करें ऐसी अर्थवस्थाय नहीं चलती है you cannot function like it और यह एक pure recipe for disaster है अगर आपने सब कुछ state ने own कर दिया और यह सारी countries इससे होते हुए गुज़र चुकी है so market participation चाहिए profit should be distributed यह market decide करेगा to employees, employees को remuneration की रूप में society को सरकार से taxes वारा उसके रूप में society as the benefit or to general public as social dividends इस तरीके से इसको distribute किया जाता है अब क्योंकि एक ऐसा आदमी आया जिसने आज तक दो system चल रहा था उसे खारेज कर दिया उसे discard कर दिया एक नया system propose करा market socialism के नाम पे तो आप यह समझ सकते हैं आप यह चीज़ देख सकते हैं कि यह पूरा का पूरा system जो install हुआ है इसको देखते हुए बाकी सारी countries ने इसको खारेज कर दिया तो इस वाजन अडॉप्टेज बाकी सारी countries ने इसको खारेज कर दिया तो इस बाकी की जो state economies है उस टाइम पे यह पूरी तरीके से cancel out कर दी गई तो इस चीज़ को देखते हुए जब बाकी देशों को समझ में आया कि जो वो कह रहे थे औसकर सहाब वो चीज़ बिलकुल सही था क्योंकि यह सारी countries एक टाइप का economic structure follow करते करते fail हो गई उसमें सबसे पहली country जिसका example आता है वो आता है चाइना का तो चाइना ने जो ऐसी economy का structure है यह follow करा 1966 late 60s तक 67-69 तक वो economy collapse होने की वर्च पर आ गई जिसके बाद डेंग शाउपिंग ने decentralized करा great deal of economic power कि भई सब कुछ मैं नहीं कंट्रोल कर सकता सब कुछ कंट्रोल करना ही गलत है with its announcement of the open door policy जो भारत ने 1991 में करा है वो चीन ने 1985 में करा मतलब चीन भी भारत से नीचे ही था आज देखें चीन कहां पर है to open China to foreign businesses इसका मतलब क्या है foreign business के लिए open करा मतलब market economy आपकी open है your market economy is open that wanted to invest in the country जो देश में invest करना चाहते थे the peak of this type of planning was reached in China after the cultural revolution which led to an economic slowdown in the country जो चीज़ चीन ने देखी और उसके बाद इस ये changes देकर आए वो ही चीज़ रश्या ने भी देखी तो this was seen by Russia and Russia was also a failed state रश्या तो आज भी war के बाद fail हो गया है Soviet Union under the leadership of Mikhail Gorbache तो वहापे ऐसी नाम होते न Gorbache, Bolshevik, Stalin began a process of political and economic reforms तो एक को बोला गया Press Troika कि आप अपनी economy को restructure करो और दूसरा है glass nost openness कि अपनी economy को खोलो किसके लिए दर्वाजे खोलो ताकि बाहर के लोग अंदर आ सके In 1985 to save the failed economic experiments in the state economy मतलब रश्या में भी वो structure fail हो गया तभी आपको open करने की जरूत पढ़ रही है तो पहले चाइना को समझ में आया फिर रूस को समझ में आया उसके बाद और देशों को Eastern European देशों को समझ में आया post the USSR breakup Other East European economies followed similar economic reforms from 89 onwards So the whole world of the state economies had moved towards market economy by the late 80s और भारत ने ये चीज़ अरॉप करी 1991 यानि 91 में So since then none of the countries have followed imperative planning तब से ले कि आज तक imperative planning follow नहीं हुई जो planning follow हुई है उसको हम कहते है indicative planning तो अब समझेंगे indicative planning होता क्या है तो indicative planning होता क्या है What is indicative planning? When we talk about indicative the word indicative is a hint Indicate करना ये रास्ता वहाँ जा रहा है Indicate करो Hint दो अच्छा वहाँ से जाके लेट ले लेना Indicative planning Indicate Hint इशारा Hindi में इसे कहा जाता है इशारा तो आपने किसी को इशारा दिया Hint करा कौन किसको इशारा देता है और उसपे कौन आक्शन देता है ये देखने वाली बात है This is something that has to be seen तो Indicative planning is The hint or the इशारा coming from the state or you can say the government It is given to the economy तो economy के जितने भी constituents है economy के जितने भी constituents है जैसे कि आप और हम individuals हो गए या companies हो गए study IQ जैसी companies हो गए या corporate houses हो गए बड़े business houses, manufacturing entities service sector मतलब कोई भी हुआ इनको indicate किया जाता है सरकार द्वारा कैसे indicate किया जाता है indicate किया जाता है वाया economic policies तो जब आप economic policy बनाते हो तो economic policy एक indication होती है उस सरब कि भई अब आप इस business में इंटर कर सकते हो योकि हम इस business को encourage कर रहे है example के लिए अगर मान लीजे एक budget आया और उस budget में start-up community को incentive दिया गया कि आपके उपर पहले 3 साल जो है जो भी आप income कमाएंगे उस पे tax नहीं लगेगा there would be no taxation on the income that you earn तो उस चीज़ को देखते हुए समझते हुए अगर हम देखे तो वहाँ पे क्या चीज़ होती है what happens over here कि यहाँ पे हम यह देखते है कि आपको इशारा मिला तो लोग start-up करते है तो जो constituents है economy के जो private sector है individuals है companies है उनके लिए policy बनती है फिर वो उस सरफ चल पड़ते है automobile manufacturer को manufacturer को या assemble करने को भारत सरकार जो है वो push दे रही है तो आप यह करे real estate sector को push दिया जा रहा है वो करे MSME sector को push दिया जा रहा है वो करे mudra bank बनाया और कई तो यह सब क्या है यह indications ही तो है कि हमने scheme मना दी अब आप इसका कैसे फायता उठाओगे या आप दे को तो यह एक बहुत ही important feature है indicative planning का an extremely important feature दूसरा जो feature है indicative planning adopt हुई two out mixed economies वारा it was adopted by mixed economies mixed यानी ऐसी economies जहां पर कुछ चीजे ऐसी है जो आज भी government या state command करती है और कुछ चीजे ऐसी है जो की आपने private sector के लिए छोड़ी हुई है you have left them to the private sector this is something which is known ये चीज़ आती है mixed economies में indicative planning पे highly highly important और इसकी वज़े से यहां पर role किसका आता है role आता है market economies का market economies का role इसलिए आता है क्योंकि आपको public या private sector participation चाहिए तो वो market ही determine करेगा जो policies आप बनाते है वो आप market के लिए बनाते है you make those policies for the market अब क्योंकि आपने market के लिए policy बनाई है तो वो जिस तरीके से market policy पे आट करेगा उससाब से prices उपर नीचे जाएंगे business में participation उससाब से होगी ये सारी चीज़े हैं फिर numerical targets जो है वो यहाँ पर भी set होते है अब वो private sector अचीव करें public sector अचीव करें वो जैसे भी अचीव करना है आपको उस level पे indication मिल चुका है so this is primarily indicative planning तो देखें इसकी definition that planning has been termed as indicative planning by economist and expert जहाँ पर ना तो state economies ना ही communist या socialist political systems चलते हैं the nature of that planning was different from command economies command economies से जो कि state और communist countries follow करती थी उससे अलग है तो यह Soviet planning जब commence होई तब यह पता चला कि Soviet ही वो देश है जिसने सबसे पहले planning as a concept start करा था यह हमने पिछले lecture में देखा था तो इसके चलते अब अगर हमें देखना है कि कौन सी economies indicative planning follow करती है वो indicative planning के features से हमें समझ में आएगा जो हमने अभी discuss करे तो every economy following indicative planning is mixed economy unlike a centrally planned economy indicative planning works through the market price system rather than it does not replace it it works on this इस चीज़ पे काम करा जाता है उसके बाद side by side setting numerical or quantitative targets a set of economic policies of indicative nature कि आप indicate कर रहे हो is also announced by the economies to realize the planned targets कि planned targets को realize करने के लिए आप इस particular stage पर आकर काम करते हो तो indicative nature जो है वो क्या करेगा वो encourage करेगा या discourage करेगा private sector को in its process of economic decision में की तो ये indicative nature of planning जो है वो policies ऐसी बनाएगा कि आप या तो encourage हो जाओगे या discourage हो जाओगे जो की actually होता है तो आप अगर इसको coronate करेंगे start-up India और stand-up India scheme आई तो उसने क्या करा उसने हमें encourage करा या discourage करा तो हमें encourage करा गया तो ऐसी skill India scheme आई encourage किया गया और अगर किसी sector में कोई scheme नहीं आ रही है तो मतलब भारत सरकार नहीं चाहती की market respect करे इसको indicative planning कहा जाता है तो Soviet के planning process को adopt करने के बाद ये चीज़ France पहुंची जहाँ पे six year plans जो है वो develop करे गए पहला plan जो आया था so mixed economy by the 40s they commence their first six year plan in 47 जिसको Mone plan कहा गया Mone उनके पहले chairperson थे General Planning Commission के and the then cabinet minister for planning in France ये France में जिस तरीके के planning चल रही है उस चीज़ पे ये बारी जो है ये चलती रही तो कई तरीके से planning हुई the plan is also sometimes described as the basic sector planning as the government had selected eight basic industries eight basic industries जो development का core है जैसे कि iron, steel, coal etc in which the nature of planning was almost imperative जो की थी under state monopoly जो की बिलकुल सरकारों के हाथ में होनी चाहिए ये 8 core industries इसके सवा आपने बाकी के industries private sector के लिए खोल दी तो ये भी एक indication है these sectors were owned by the private sector till 1944 independence के पहले when France opted for their nationalization so other economic activities were open for private participation wherein indicative planning and policy planning were essential तो सरकार जो है वो policy maker है और उसके बाद private sector जो है वो policy follower है so the world war 2 के बाद almost new independent countries adopted the route of planned development क्योंकि socialist और communist models पूरी तरीके से failed थे आज भी जो communist countries अपने आपको communist कहती है communist party द्वारा ruled है लेकिन वो भी countries market model follow करती है क्योंकि market model के बगेर आप फिर से collapse कर जाओगे जब तक market model नहीं होगा तुम अपने खुद कब तक करोगे private sector तो चाहिए बाकी लोग क्या खाली बैठे रहेंगे वो सरकारी दौकरी करते रहेंगे आप देखे ना आज की रेट में इंडिन स्टेट्स देखे जो communist model पे चलते है केरला देखे education rate highest लेकिन development में केरला का number कहीं नहीं आता private sector एक्जिस्टी नहीं करता यहां तक की Uber ओना नहीं चलती वहां पे they don't allow them to exist क्योंकि इतनी strong lobby है जो वहां के लोग है प्लस जो सरकारों के साथ चीजें चलती है आज भी केरला में secretariat के बाहर जो है किसी ना किसी बात पे धर्ना चलता रहता है कोई ना कोई private sector के खिलाफ तो दर्शन करता रहता है So, though they followed an overall model of indicative planning many of them had a serious inclination towards imperative planning imperative planning की तरफ थी क्योंकि इसमें control तो तुमारे हाथ में होता है लेकिन indicative planning need of the hour था तो भारत में क्या करा the heavy bias towards imperative planning could only be reformed once the process of economic reforms was done in 91 91 के पहले most of the sectors were nationalized by the government of India and this is something that we had to end this is something that we had to unfollow और हमें कुछ नई चीज़ फॉलो करनी थी तो ये चीज़ है तो भारत में कौन सी approach आई एक approach जिसे हम कहते है normative approach I repeat we call this approach the normative approach ये चीज़ economic survey 2010-11 में state करी गई simple भाशा में अगर बात करी जाए normative approach का मतलब ये है कि आप अपने देश में जो भी चीज़ बड़ी बड़ी चीज़ें करना चाहते हो बहुत हागे बढ़ना चाहते हो ये सारी चीज़ें करना चाहते हो but it should be in sync with whatever has been done in the past जो भी चीज़ें past में हुई है जैसे कि भारत के culture को उसकी ethos को उसके culture को उसकी संस्रिती को आप बनाए रखे मतलब उस चीज़ का essence खतम नहीं होनी चाहिए इसको कहा जाता है normative approach no matter how modern you become but you should still be connected to your roots your historic values your cultural values it's termed as normative approach which was stated in the economic survey 2010-11 so believe that until a program run by the government is not able to connect with customs, traditions and ethos of the population their acceptability will not be of the desired level among the target population target population के desired level तक यह चीज़ नहीं हो सकती और यही चीज़ January 2015 में जब भारत सरकार ने Planning Commission को disband करा और उसकी जगे नीती आयोग बनाया तो नीती आयोग को जो पहला target दिया गया था वो यह था to stick to the normative approach So, नीती आयोग has been further asked to enable the country to draw on the vitality and energy of the bedrock of our ethos our culture our sustenance This is all what we are working towards इस तरफ जो है हम काम कर रहे है So, if the development should be all-round development pervasive development widespread development So guys यहां हमारा chapter खतम होता है यह जो PDFs है यह मिलेंगे मेरे टेलेग्राम हंडल पर इसको जरूर सबस्ट्राइब करें और इसी के साथ-साथ अन्य सोशल मीडिया हंडल्स पर भी मेरे साथ जुड़ें और आप चाहते है Study IQ के courses को subscribe करना अगर आप आए ऐसा sprint है हमारे courses live रहते हैं और कभी भी आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आपका course miss हो रहा है because we keep coming up with batches तो आप batch को subscribe कर सकते हैं यदि आप subscribe करना चाहें तो आप मेरा code यूज़ करे जो की है सांगी live use my code सांगी live and get discount on your subscription amount all the best thank you everyone चैह है